Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों, Indian Coastguard की तरफ से Navik GD, DB और यांत्रिक का Exam समाप्त हो चुका है। और दोस्तों, Exam समाप्त होने के बाद से आपके काफी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि इसका रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा और इस बार के लिए अलग अलग category wise expected cut off क्या रह सकता है। सो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको रिजल्ट का डेट बताने वाला हूं और इसके साथ ही प्रीवियस दो सालों के ट्रेंड को एनालिसिस करके बताऊंगा कि इनटेक एक दो हज़ार चौबीस के लिए आपका फाइनल कट ऑफ क्या रहेगा। तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अगर आपने अभी तक exam गुरु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Result Date की। तो अभी आपका Exam चला था कब? दो दिसंबर से लेकर के चार दिसंबर दो हज़ार तेईस तक। और दोस्तों, आपके रिटन Exam और रिजल्ट के बीच में जो यहाँ पर गैप रहता है ना, वो लगभग पच्चीस से लेकर के तीस दिनों का रहता है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो कि दिसंबर का जो लास्ट वीक होगा, यानी कि अट्ठाईस तीस दिसंबर के अराउंड, या फिर जनवरी के फर्स्ट वीक में, यानी कि पांच जनवरी से पहले आपको कभी भी रिजल्ट देखने को मिल जा सकता है। तो इसके लिए आपको बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपका टाइम जैसे ही आएगा रिजल्ट का, उसी समय रिलीज किया जाएगा। बेवजह कि आप लोग जो डेली यूट्यूब पर आकर सर्च करते हो रिजल्ट आज आ रहा है कि कल आ रहा है, इसकी वजह इसकी जगह पर आप सभी लोग अपने फिजिकल फिटनेस पर ध्यान दो ताकि आपका अगर रिटर्न में सिलेक्शन हो जाए तो फाइनल सिलेक्शन तक भी आप पहुंच सको। तो Result Date की यहाँ पर बात हो गई। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो कट ऑफ के बारे में जानने से पहले हम दो सालों का ट्रेंड देखेंगे, सबसे पहले जीडी के बारे में और फिर उसके बाद डीबी के बारे में। तो दोस्तों दो हज़ार तेईस में आपके दो इंटेक हुए, एक है आपका इंटेक एक दो हज़ार तेईस और एक है एक इंटेक दो दो हज़ार तेईस। इंटेक एक दो हज़ार तेईस में जीडी का जो कट ऑफ रहा है अलग अलग कैटेगरी वाइज, वो जनरल कैटेगरी का अस्सी मार्क्स है, ईडब्ल्यूएस का चौहत्तर मार्क्स गया था, ओबीसी का सतहत्तर मार्क्स है, एससी का अड़सठ मार्क्स है और एसटी का पचपन मार्क्स है। ये जो कट ऑफ है दोस्तों आपका वो है आउट ऑफ एक सौ दस, जिसमें आपका सेक्शन वन होता है साठ मार्क्स का और सेक्शन टू होता है आपका पचास मार्क्स का। फिर इसके बाद इंटेक दो दो हज़ार तेईस में जनरल कैटेगरी का कट ऑफ छिहत्तर गया था, ईडब्ल्यूएस का इकहत्तर, ओबीसी का तिहत्तर, एससी का अड़सठ और एसटी का सत्तावन। यहाँ पर अगर आप गैप देखोगे इन दोनों के बीच में तो गैप कितने का आ रहा है देखिए, जनरल का कहाँ पर अस्सी गया था इंटेक एक में, जबकि इंटेक टू में छिहत्तर चला गया। तो इसके पीछे का रीजन क्या है? इसके पीछे का एकमात्र रीजन होता है आपका पेपर का लेवल। पेपर का लेवल जो है वो इंटेक दो दो हज़ार तेईस में थोड़ा सा मॉडरेट साइड आया था, इस वजह से आपके जो कट ऑफ है वो यहाँ पर डिक्रीज हुए थे। पेपर का लेवल अगर बढ़ेगा तो कट ऑफ डिक्रीज डेफिनेटली होगा, और अगर पेपर आसान आएंगे तो जाहिर सी बात है।
कट ऑफ आपके उसी रेशियो में इंक्रीज करेंगे। उसी प्रकार से देखोगे तो ईडब्ल्यूएस का भी 74 से घट के 71 आ गया था, ओबीसी का 77 से घट के 73, लगभग चार मार्क्स का डिक्रीज यहाँ पर आपको देखने को मिला था हर एक साल, ठीक है, हर एक कैटेगरी में। तो इस बार के लिए यानी कि इंटेक एक 2024 के लिए आपका कट ऑफ क्या रह सकता है एक्सपेक्टेड, जीडी पोस्ट की मैं केवल बात कर रहा हूं। तो देखिए इस बार का जो आपका पेपर है ना वो कहीं ना कहीं इंटेक एक 2023 जैसा ही था, यानी कि आप इसे बोल सकते हो इजी टू मॉडरेट। इंटेक दो 2023 में क्या था, मॉडरेट था केवल, लेकिन इस बार आपका इजी से लेकर के मॉडरेट आया है। मैक्सिमम क्वेश्चन जो आपके पूछे गए थे वो काफी इजी लेवल के थे और कुछ कुछ क्वेश्चन आपके मॉडरेट लेवल के एग्जाम में आए हैं। तो इस बार के अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की मैं बात करूं तो यह जो कट ऑफ है वो जनरल कैटेगरी के लिए यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए रहना चाहिए 79 से लेकर के 82 के बीच में। पिछले साल गया था 80 तक हाईएस्ट, इससे थोड़ा सा इंक्रीज यहाँ पर कर सकता है क्योंकि हर साल कैंडिडेट की संख्या काफी ज्यादा बढ़ती है, प्लस कैंडिडेट की प्रिपरेशन भी एक अलग लेवल पर बढ़ती है, तो इसी वजह से आपके कंपटीशन यहाँ पर हाई देखने को मिलेगा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की मैं बात कर लूं तो 74 से लेकर के 76 के बीच में आपके मार्क्स रह सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी के लिए 76 से लेकर के 78 के बीच में, एससी के लिए 69 से 71 के बीच में और एसटी के लिए 56 से लेकर 59 के बीच में। तो अगर आपने जीडी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है और आपको लगता है कि आपके मार्क्स इसके अराउंड में आ जाएंगे तो डेफिनेटली आप सभी लोग अपनी फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना, क्योंकि रिटर्न का रिजल्ट आने के बाद फिजिकल के लिए बहुत ज्यादा टाइम आप लोग को नहीं दिया जाता है। अब दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं डीवी पोस्ट के लिए। तो देखिए सबसे पहले तो डीवी का प्रीवियस ईयर में कट ऑफ क्या गया था वो देख लेते हैं। यहाँ पर देखोगे तो इंटेक एक 2023 में डीवी का कट ऑफ जनरल कैटेगरी के लिए 51 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 48 मार्क्स गया है, ओबीसी के लिए 49 है, एससी के लिए 45 है और एसटी के लिए 44 है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो डीवी का एग्जाम है ना, इसमें केवल सेक्शन वन वाला पेपर ही आता है जो कि 60 मार्क्स का होगा। अब सेक्शन वन काफी इजी लेवल का क्वेश्चन होता है इसमें, इसका सिलेबस भी काफी आसान है इन कंपेरिजन टू जीडी। इसी वजह से आप देखोगे तो 60 में से कितना हाईएस्ट कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सेक्शन वन में होता क्या क्या है तो 20 आपके मैथ्स आ जाते हैं, 10 आपका रीजनिंग आ गया, 15 इंग्लिश आ गया, 10 आपके साइंस आ गए और 5 आपका जीके आ गया। ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके अप टू टेंथ लेवल तक होते हैं, इस वजह से यहाँ पर कट ऑफ हाई चला जाता है। उसी प्रकार से आप देखोगे तो इंटेक दो 2023 में अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 50 नंबर कट ऑफ गया है, ईडब्ल्यूएस के लिए 47 नंबर, ओबीसी के लिए 48 नंबर, एससी के लिए 47 नंबर और एसटी के लिए 42 नंबर। तो यहाँ पर जो डिक्रीज देखने को मिला है ना वो आप देखना तो केवल और केवल एक नंबर का मिला है। ऐसा इसलिए कहा है क्यों क्वेश्चन का लेवल इजी रहता है, तो जो स्कोर करने वाले कैंडिडेट हैं इनकी संख्या काफी ज्यादा रहती है और संख्या जब इंक्रीज करेगी स्टूडेंट की, ज्यादा मार्क्स लाने वाले, तो जो आपके नंबर घटते हैं ना वो भी उसी रेशियो में काफी स्लो घटेंगे। इस बार का जो पेपर आपका आया था वो भी कैसा था तो बिल्कुल इंटेक एक 2023 जैसा ही आया था, चाहे मैं डीबी की बात कर लूँ या फिर जीडी की। तो इस बार भी आपका जो कट ऑफ है वो कहीं ना कहीं इंटेक दो 2023 से स्लाइटली अप देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर ऑलरेडी कट ऑफ काफी हाई जा चुका है, तो ऐसा नहीं है कि 60 में से आपको उनसठ कट ऑफ देखने को मिल जाएगा या छप्पन देखने को मिल जाएगा, लेकिन हाँ जो पिछले साल कट ऑफ गया है उससे कम तो नहीं जाने वाला, इससे के इक्वल रहेगा या फिर इसके थोड़े ऊपर ही रह सकता है। तो इस बार के जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है डीवी के लिए अनरिजर्व कैटेगरी में अगर आपके मार्क्स 50 के अराउंड बन रहे हैं, इसमें आप प्लस माइनस टू कर लो, तब आपके सिलेक्शन के बहुत अच्छे चांसेस हैं। यहाँ पर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बात करूं तो 48 से लेकर के 50 के बीच में आपके कट ऑफ रह सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी के लिए 49 से लेकर के 51 के बीच में आपका कट ऑफ रह सकते हैं। एससी के लिए आपका 46 से लेकर के 48 के बीच में और एसटी कैटेगरी के लिए 43 से लेकर के 45 के बीच में आपका कट ऑफ रह सकती हैं। सो गाइज ये था आपका नाविक जीडी और डीबी का एक्सपेक्टेड कट ऑफ। अगर आपने यांत्रिक का एग्जाम दिया है तो आप अपना एग्जाम रिव्यू जरूर शेयर करना, क्योंकि यांत्रिक का एग्जाम रिव्यू अभी तक मिला नहीं और बिना एग्जाम रिव्यू लिए इसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में वीडियो नहीं बनाया जा सकता। इसके अलावा दोस्तों आपने अगर जीडी या डीबी के लिए अप्लाई किया है और आपके अटेम्प्ट कितने हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करना। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं थोड़ा फिजिकल के बारे में कि फिजिकल में आपके क्या क्या पूछे जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर नोटिफिकेशन ओपन कर रखा है। सबसे पहले यहाँ पर चलो देख, एक सेकंड रुक जाओ। फिजिकल के यहाँ पर जो भी कैंडिडेट तैयारी करना चाहते हैं वो ध्यान दीजिए। सबसे पहले तो आपका 1.6 किलोमीटर का रनिंग होने वाला है जो कि 7 मिनट में कंप्लीट करना है। अब देखो एयरफोर्स जैसे एग्जाम में पहले क्या होता था, 6.3 यानी कि साढ़े छह मिनट में ये रनिंग कंप्लीट हो, करनी होती थी, जो कि थोड़ा मुश्किल हो जाता था। अब इसे बढ़ाकर 7 मिनट यहाँ पर रखा गया तो थोड़ा ईजी पड़ जाएगा आपके लिए। बस आप अपनी तैयारी कंटिन्यू रखो और जब आपका रिजल्ट आए फिर उसके बाद अपनी जो तैयारी है वो डबल लेवल पर कर देना। अभी अगर आपको ऐसा श्योर नहीं लगता कि आपका रिजल्ट होगा या फिर नहीं होगा तो बस डेली कुछ मिनट के लिए अपनी रनिंग कंप्लीट करते रहो। इससे होगा क्या कि आपकी प्रैक्टिस रहेगी और अगर आपका रिजल्ट हो जाता है तो फिर आपको आगे ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा 20 स्क्वाट्स होते हैं और 10 पुशअप्स होते हैं, तो इन दोनों को करने में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली। मेनली जो आपको तैयारी करनी है वो आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट में आपकी रनिंग के ही करनी होगी। इसके अलावा नॉर्मल एक मेडिकल सा टेस्ट होता है जो कि आपको एन एस पर करवाया जाएगा। तो यही रहा आपका सिलेक्शन प्रोसेस। कट ऑफ के बारे में मैंने आपको बता दिया, रिजल्ट के बारे में बता दिया है कि रिजल्ट आपका दिसंबर के लास्ट में या फिर जनवरी के फर्स्ट वीक में रिलीज कर दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप सभी लोग अगर एयरफोर्स की भी तैयारी करते हो तो कमेंट करके बताना। मैंने कल ही एक वीडियो अपलोड किया था एयरफोर्स के वैकेंसी के रिगार्डिंग और आज भी मॉर्निंग में अपलोड किया इसके सिलेबस के रिगार्डिंग। अगर आपको कोई और भी नया टॉपिक का वीडियो चाहिए तो उस वीडियो का टॉपिक आप मुझे कमेंट कर देना। आपका कमेंट पढ़ने के बाद मैं आपको कल एक सेपरेट वीडियो बनाकर दे दूंगा। तो गाइस फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और शेयर करें।